ये सुपर टेस्टी, खूबसूरत और एकदम जूसी जूसी अंदर से मज़ेदार वाले मालपुए, ये मेरी तरफ से आप लोगों के लिए। तो बताइए कैसे बने हैं? अच्छे बने हैं, बहुत अच्छे।
Hi friends, welcome to Ruby's crafty kitchen. Friends, आज बनाने जा रही हूँ मालपुए। होली हो और मालपुए ना बने ऐसा तो हो ही नहीं सकता। हमारे घर में तो बचपन से होली में मालपुए जरूर बनते थे और जब तक मालपुए रहते थे तब तक तो हम दूसरे आइटम्स को छूते ही नहीं थे। तो सोचिए कितने टेस्टी बनते थे। वही टेस्टी वाले मालपुए मैं आज बनाऊंगी मैं अपने किचन में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
फ्रेंड्स, तो इसे बनाने के लिए ना मैंने एक कप ये है आटा, घर का जो नॉर्मल रोटी का आटा होता है ना, यही वाला आटा है, लेकिन ये देखिए थोड़ा सा कम है। अब आपको जिससे ही बनाना है, कोई भी कटोरी वगैरह आप नाप के ले सकते हैं, लेकिन हमें वन थर्ड से थोड़ा सा ज़्यादा वो आटा लेना है और उसको बराबर करने के लिए उतनी हमें बारीक वाली सूजी ऐड करनी है। तो जितना मेरी कप में कम था ना, मैंने तीन बड़े चम्मच सूजी डाल दिया, तो एक कप के बराबर हो गया है। और ये है दूध। फ्रेंड्स, वैसे तो मालपुए ना रबड़ी वगैरह से और गाढ़ा करके बनाते हैं, लेकिन हम लोग उसी चीज़ को किस तरीके से अच्छा करके बनाएं वो कोशिश करते हैं। तो दूध से मैंने इसका बैटर को घोल के रेडी किया है गाढ़ा गाढ़ा, लेकिन देखिए अभी ये गाढ़ा है। अब इसको और हम पतला करेंगे और ये जो खोए वाला चीज़ देने के लिए ना, ये घर की ये ताज़ी वाली मलाई है, जो घर में फ्रेश मलाई दूध की निकलती है ना फ्रेंड्स, ये ये वाली लिया, आप अमूल क्रीम मलाई का भी यूज़ कर सकते हैं। और बाकी मैं इसको और पतला करने के लिए ना ये मलाई का इस्तेमाल करूँगी। और इसमें घी भी थोड़ा सा जाता है, तो मलाई में तो घी भी होता है, थोड़ा सा खोए जैसा ही बड़ा अच्छा सा स्वाद आ जाता है, जो कि घंटों रबड़ी बनाए ये करें ना, इससे अच्छा है। ये इससे मैंने मलाई भी ऐड कर दिया है और इन दोनों को मिला के हमें अच्छे से घोल लेना है, लेकिन इसे हमें थोड़ा सा पतला करना है। लेकिन अभी मैं इसको खूब अच्छे से फेंट देती हूँ ना, तो एकदम अंदर से फूले फूले और एकदम जूस अंदर तक भर जाए मालपुए में, इसलिए बहुत अच्छे से मलाई दूध वगैरह मिला के और अच्छे से हमें इसे फेंट लिया है मैंने। और ये देखिए थोड़ी मलाई और ऐड कर देती हूँ, मतलब एक छोटी कटोरी भर के मेरे पास मलाई थी, मैंने पूरा ही ऐड कर दिया है। ये देखिए अच्छे से इसे फेंट देते हैं। और ये देखिए ये अभी गाढ़ा गाढ़ा है, लेकिन मैं अभी इसे गाढ़ा ही रहने देती हूँ और इसे अभी हम रख देंगे रेस्ट करने के लिए।
फ्रेंड्स, अगर मेरी रेसिपी अच्छी लगी है तो लाइक जरूर किया करिए और चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि आप भूल जाते हैं। और दूसरी बात, अगर मेरी रेसिपी में कोई कमी हो तो कमेंट करके जरूर बताइएगा।
तो फ्रेंड, जब तक हमारा बैटर रेस्ट कर रहा है तब तक हम इसके लिए चाशनी बना लेते हैं। तो मैंने लिया है एक कप से कम चीनी और उससे थोड़ा सा कम पानी, और इस सबको मिला के हम अच्छे से इसका घोल तैयार कर लेंगे।
मतलब हमें चाशनी बहुत गाढ़ी नहीं करनी है, बस हल्का सा चीनी मेल्ट हो जाए और हल्की सी मतलब थोड़ा सा ही चिपचिपाहट आ जाए चाशनी में, हमें उतना ही करना है। अब इसमें फ्लेवर और कलर के लिए मैं डाल देती हूँ थोड़ा सा केसर, तो इससे बड़ी अच्छी सा फ्लेवर भी आएगा और कलर भी आएगा। लेकिन मैं थोड़ा सा हल्का सा फूड कलर मिलाना ही पड़ेगा क्योंकि कलर तो बहुत नहीं आया। ये देखिए हल्का सा मैंने ऐड कर दिया है, आप चाहे तो यहाँ पे थोड़ी सी हल्दी वगैरह भी ऐड कर सकते हैं, हल्का सा, वरना ऑप्शनल है, नहीं ज़रूरत है इसकी भी। और ये देखिए चीनी पिघल गई है और ये है बहुत हो गया है। थोड़ा सा और उबालेंगे लेकिन गाढ़ा नहीं करेंगे, बहुत चाशनी गाढ़ी हो जाएगी तो मालपुए के अंदर चाशनी फिल नहीं जा पाएगी, इसलिए बस उंगली में हल्की सी चिपचिपाहट आ जाए और लगे कि हाँ हल्का सा बस गाढ़ा हो गया चाशनी, बस अब इसे फ्लेम से उतार देंगे। और ये देखिए बैटर भी रेस्ट कर लिया है, लेकिन मैंने थोड़ा सा और दूध डाल के और इस बैटर को इतना पतला कर लिया है ताकि ये आराम से गिरे। और फ्रेंड्स ये है सौंफ, मैंने सौंफ को ना अच्छे से कूट के इसका पाउडर बना लिया। हर मीठी चीज़ में तो इलायची जाती है, लेकिन इसमें ना ये सौंफ का फ्लेवर बहुत अच्छा जाता है। और थोड़ी सी Elaichi Powder भी डाल दिया है क्योंकि मैंने मम्मी को हमेशा ही देखा है ना, तो बड़ा ही अच्छा लगता है सौंफ का भी फ्लेवर। और इसको मिला के हमेशा इसे अच्छे से फेंट के और अब चलेंगे हम इसे बनाने के लिए। तो फ्रेंड इसे बनाने के लिए सबसे पहली बात तो ये रखनी है कि हमें फ्लैट चीज़ें चाहिए, पैन, कढ़ाई, कोई भी फ्लैट वाला, और इसमें तेल भी हमें कम ही रखना है। ये देखिए मैंने बहुत थोड़ा सा ही इसमें तेल डाला है, बहुत भर के तेल नहीं डालेंगे। और छोटे चम्मच से बीच में थोड़े से ऊपर से इस तरीके से डालते जाएंगे। और अगर गोल नहीं हो रहा तो हल्का हल्का सा कर देंगे, वैसे थोड़ा सा पतला रहता तो ये अच्छे से ये आराम से गोल शेप ले लेगा। और छोटे छोटे हम बना, मैं दूसरा एक और डाल के दिखा देती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, ये आराम से दो तीन इस तरीके से डाल देंगे। मैं एक और इसमें बना लूँगी क्योंकि पैन तो छोटा है, ज़्यादा एक साथ नहीं आ पाएगा। और इसे हम धीमी आंच पे पकाएंगे फ्रेंड्स। तो ये बड़ा सुंदर सा साइड साइड से एकदम क्रंची क्रंची और बीच में से एकदम जूसी जूसी सा, बहुत मोटा नहीं बनाना है। एक छोटा कोई भी बड़ा अच्छा चम्मच ले लीजिएगा और उसी छोटे चम्मच से आप डालेंगे तो बड़े पतले से और जाली जाली सी बन जाती है ये। पहले एक साइड से हम अच्छे से सेकेंगे, फिर उसे हम पलटेंगे, लेकिन मीडियम फ्लेम पे। है ना, एक सिंपल सी रेसिपी, पता भी नहीं चलता, फटाफट बन के तैयार हो जाती है ये। चलिए एक साइड से हो गया है, मैं पलट देती हूँ। और आप भी बताइएगा कि आपके यहाँ भी मालपुए होली में बनते आए है कि नहीं।
ये देखिए मैंने दोनों साइड से इस तरीके से तल के तैयार कर लिया है। इसे पलट पलट के अब मैं इसे निकाल देती हूँ। ये देखिए, और ये इसे मैंने चाशनी में डाल दिया है। इस तरीके से चाशनी में डाल के कोट के देखिए हमने पतला ही रखा था, लेकिन ठंडा होकर थोड़ा सा और। एक बात का ध्यान रखना है फ्रेंड्स, दोनों में से एक चीज़ हमारी गर्म ही होनी चाहिए। मैं इसे, मैंने इसे निकाला और जस्ट चाशनी में डाल दिया, क्योंकि चाशनी पहले से बना के रखे थे तो वो ठंडी हो गई है। अब इसे देखिए सबको मैंने डाल दिया और सबने अच्छे से जूस को सोक कर लिया है। अब कर लेते हैं प्लेटिंग। ये देखिए कितने खूबसूरत से अच्छे से बने हैं ना, आप तो फ्रेंड्स देख ही सकते हैं, लेकिन मैं टेस्ट करके बताती हूँ बहुत ही अच्छे बने हैं। अब थोड़े से पितरा की, पिस्ते की कतरन से मैं इसको डेकोरेट कर देती हूँ थोड़े से। ये थोड़ा सा क्रंची बाइट भी आता है ना खाओ तो। ये देखिए फर्स्ट क्लास से रेडी हो गए हमारे मालपुए।
तो फ्रेंड्स मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए ओके फ्रेंड्स बाय।